जब से हीरो कंपनी ने अपना वीडा स्कूटर प्रेजेंट किया है, तब से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए हैं कि उनको V1 plus की तरफ जाना चाहिए या फिर V1 Pro की तरफ जाना चाहिए। If you are confused both scooters then this video is special for you. Please like this video and subscribe to technical SHT YouTube channel. इन दोनों स्कूटर से रिलेटेड आपके सभी सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में आसान शब्दों में मिल जाएंगे, जिससे आपको पता लगेगा कि आपके बजट और आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कौन सा स्कूटर लेना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं दोनों स्कूटर के की डायमेंशंस की। दोनों का ही व्हील बेस है 1301 mm, ग्राउंड क्लियरेंस है 155 mm, सीट हाइट है 780 mm। कर्व वेट की अगर बात की जाए तो V1 Pro 125 kg का है और V1 Plus 124 kg का है। दोनों के बीच में एक किलो का ही डिफरेंस है। ये जो आपके सामने अभी स्कूटर है वो है vida V1 Pro। Colour की अगर बात की जाए तो V1 Plus में केवल और केवल दो ही कलर आते हैं और V1 Pro में तीन कलर आते हैं। दोनों स्कूटर में कॉमन कलर हैं white and red and orange colour आपको केवल और केवल V1 Pro में ही मिलेगा, जो कि अभी आपके सामने है। यहाँ फ्रंट में आप देखिए वीडा का लोगो लगा हुआ है, थ्री टोन में आपको इसमें फ्रंट मिलता है। हेडलाइट की अगर बात की जाए तो इस स्कूटर में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प सेटअप मिलता है। कंपनी फिटेड आपको इसमें एलईडी डीआरएल मिलते हैं। फ्रंट सस्पेंशन की अगर बात की जाए तो फ्रंट में आपको दोनों में ही टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे। फ्रंट मडगार्ड का डिजाइन कुछ इस तरीके का है। सस्पेंशन पर दोनों साइड में आपको रिफ्लेक्टर भी मिलते हैं। दोनों ही स्कूटर में आपको 12 इंचेस के अलॉय व्हील मिलते हैं। अलॉयज का पैटर्न कुछ इस तरीके का है। आइए बात करते हैं इसके फ्रंट टायर की। फ्रंट में आपको एमआरएफ कंपनी का एक बेहतर क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर मिलता है, जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि है नब्बे नब्बे बारह। फ्रंट टायर में ग्रिप्स आपको कुछ इस तरीके की मिलती है। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो दोनों स्कूटर में आपको फ्रंट में वाइब्रेट डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम ही मिलता है। पैर रखने के लिए कुछ इतना स्पेस मिलता है। यहाँ पर दो इलेक्ट्रिकली फिजिकल बटन मिलते हैं। ऊपर वाले बटन से स्कूटर लॉक अनलॉक होता है और नीचे वाले बटन से बूट ओपन होता है। यहाँ पर आपको एक यूएसबी ए चार्जिंग पोर्ट मिलता है, जिसकी सहायता से आप इमरजेंसी में अपने स्मार्टफोन को चार्ज भी कर सकते हो। और यहाँ पर आप देखिए लेफ्ट साइड में एक फास्ट चार्जिंग सॉकेट मिलता है।
ये देखिए गाइस, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। हीरो के कस्टमर्स के लिए एक बहुत बड़ी बात है, हीरो वीडा सीरीज में अब कंपनी बड़े-बड़े शहरों में ज्यादा से ज्यादा जगह पर अपने खुद के फास्ट चार्जिंग स्टेशंस भी ओपन करने लगी है। इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया है, यह वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। V1 Pro के साथ में आपको कुछ इस तरीके की चाबी मिलती है। ये देखिए गाइस, इस पर थ्री फीचर बटन मिलते हैं। ये देखिए, बजर के लिए है, बूट ओपन करने के लिए है और लाइट कंट्रोल करने के लिए है। इसी रिमोट में ही आपको एक फिजिकल की भी मिल जाती है। इसका आपको यूज कहां पर करना होगा ये मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। इसके हैंडल ORVM का डिजाइन कुछ इस तरीके का है। आइए इसके फीचर बटन्स देखते हैं। लेफ्ट हैंडल पर डेडिकेटेड एक स्विच मिलता है जिससे आप तीन काम कर सकते हो, low beam, high beam, passing. यहाँ पर नेविगेशन बटन्स मिलते हैं जिसकी सहायता से आप इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को ऑपरेट कर सकते हो। उसके नीचे आपको एक हजार लाइट का बटन मिलता है और उसके नीचे आपको साइड टर्न इंडिकेटर बटन मिलता है और उसके नीचे आपको एक हॉर्न का बटन मिलता है। इस स्कूटर के स्विच की क्वालिटी काफी अच्छी है, काफी जबरदस्त है और प्रीमियम भी है। इसके राइट हैंडल पर यहाँ पर आपको डेडिकेटेड एक मोड का बटन मिलता है। दोनों स्कूटर में कॉमन तीन मोड मिलते हैं, eco, ride and sport. V1 Pro में एडिशनली कस्टम मोड भी मिलता है। यहाँ पर इंजन किल स्विच मिलता है और यहाँ पर आपको एक SOS का बटन मिलता है जिसकी सहायता से आप इमरजेंसी में अपने कॉन्टैक्ट्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। यहाँ पर पार्किंग बटन मिलता है, उसके नीचे क्रूज कंट्रोल बटन मिलता है और उसके नीचे ऑन ऑफ बटन मिलता है। जैसे ही स्कूटर को अनलॉक करते हैं वैसे ही इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की जो स्टार्टिंग है कुछ इस तरीके से होती है। Both scooter OTA enabled, seven inches TFT coloured touch screen display, जिसमें आपको बहुत सारे मल्टीपल फीचर्स मिल जाते हैं। इसको मैं दोबारा से एक्सप्लेन नहीं करना चाहता हूं। एक्चुअली मैंने V1 Pro का डेडिकेटेड रिव्यू किया है, वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। यदि आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं, सब कुछ जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को जाकर जरूर देख लीजिए। उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैंने उसमें आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि इसको कैसे यूज करना है और कौन-कौन से फीचर्स आपको इसमें मिलते हैं। दोनों स्कूटर में ही side stand cut off feature मिलता है और सेंटर स्टैंड भी आपको इसमें मिलता है। प्लेन फुटरेस्ट की क्वालिटी काफी अच्छी है, यह आपको फोल्डेबल मिलता है। कंपनी फिटेड ही लेडी फुटरेस्ट भी मिलता है। साइड में यहाँ पर देखिए कंपनी ने V1 Pro की ब्रांडिंग करके दी है। प्लस पर प्लस लिखा होगा, प्रो पर प्रो लिखा होगा। दोनों स्कूटर में सेम सीट पैटर्न मिलेगा। ये देखिए गाइस, इसकी सीट जो है राइडर और प्लेन के लिए काफी ज्यादा कंफर्टेबल है और सॉफ्ट भी है। ये देखिए, मैं आपको दबा कर भी दिखा देता हूँ, सॉफ्ट है भाई। ग्रेवरेल का पैटर्न कुछ इस तरीके का है। आइए बात करते हैं रियर सस्पेंशन की। दोनों में ही आपको रियर में हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिलता है और यहाँ पर एडिशनल प्रोटेक्शन के लिए एक गार्ड भी मिलता है। आइए गाइस अब बात करते हैं इन दोनों स्कूटर की मोटर की। दोनों ही स्कूटर में आपको सेम मोटर मिलती है जिसकी पीक पावर है सिक्स किलोवाट की और कंटिन्यूस पावर देती है आपको 3.9 किलोवाट की। मैक्सिमम टॉर्क की अगर बात की जाए तो दोनों मोटर से ही 25 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। मोटर टाइप की भी बात कर लेते हैं।
दोनों स्कूटर में आपको PMSM integrated gearbox and controller मिलता है। दोनों स्कूटर की टॉप स्पीड है 80 किलोमीटर पर आवर तक की। दोनों ही स्कूटर की मोटर IP68 certified है, कह सकते हो अच्छी तरीके से वाटर रेसिस्टेंट है। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो दोनों ही स्कूटर में रियर में आपको ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम ही मिलता है। आइए बात करते हैं रियर टायर की। रियर में भी आपको एमआरएफ कंपनी का ही एक बेहतर क्वालिटी का ट्यूबलेस टायर मिलता है, जिसका साइज भी मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि है 100 80 12। फ्रंट वाले टायर से रियर वाला टायर चौड़ा है। रियर टायर की ग्रिप्स कुछ इस तरीके की है। ये है इस स्कूटर की प्रॉपर रियर प्रोफाइल। यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने वीडा का बैज लगा कर दिया है। टेल लाइट आपको फुल एलईडी में मिलती है, जैसा कि पैटर्न हेडलाइट का है वैसे इसकी टेल लाइट का भी है। नंबर प्लेट लाइट और साइड टर्न इंडिकेटर कंपनी ने एलईडी में ही दिए हैं। आइए अब मैं आपको इसकी सीट ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए गाइस, कुछ इस तरीके से ये ओपन होती है। इसके बूट में आपको कुछ इतना स्पेस मिल जाता है। सीट के नीचे भी आपको यहाँ पर एक चार्जिंग पॉइंट मिलता है। ये देखिए गाइस, जिसका पोर्ट कुछ इस तरीके के पैटर्न में है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको पहले भी दिखाया था, ये भी दिखाया था, इसके बारे में आपको थोड़ी देर में एक्सप्लेन करूंगा। ये देखिए गाइस, यहाँ पर इसकी बैटरी रखी हुई है, जो इसके साथ में आपको फिजिकल की मैंने आपको दिखाई थी, ये देखिए वो यहाँ पर लगेगी और इसी की सहायता से आप इसको अनलॉक कर सकते हो। ये देखिए गाइस, इसमें आपको दो बैटरीज मिलती हैं। दोनों ही स्कूटर में आपको दो बैटरीज मिलेंगी, लेकिन उनकी कैपेसिटी अलग अलग होगी। आइए मैं आपको प्रो की बैटरी निकाल कर दिखाता हूं और दोनों की बैटरी के बारे में आपको डिटेल में बताता हूं। सबसे पहले बात करते हैं V1 Pro की बैटरी की कैपेसिटी की। दोनों बैटरी की कैपेसिटी है 3.94 किलोवाट आवर की और एक बैटरी की कैपेसिटी है 1.97 किलोवाट आवर की। आइए अब बात करते हैं V1 Plus की बैटरी की कैपेसिटी की। दोनों बैटरी की कैपेसिटी है 3.44 किलोवाट आवर तक की। एक बैटरी की अगर बात की जाए तो V1 Plus में आपको मिलती है 1.72 किलोवाट आवर की। बैटरी की बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। कुछ डिटेल्स दी हुई हैं, यदि आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके आराम से तसल्ली से पढ़ सकते हो। यहाँ पर आप देखिए वीडा की ब्रांडिंग है। ये देखिए गाइस, कुछ इस तरीके के पैटर्न में है और इसकी बैटरी जो है वो काफ़ी भारी भी है। इसको इंस्टॉल करना भी बहुत ही आसान है और इसको अनइंस्टॉल करना भी बहुत आसान है। अनइंस्टॉल करके तो मैंने आपको दिखा दिया है, इंस्टॉल कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर एक सॉकेट लगा हुआ है और इसी डायरेक्शन में यहाँ पर भी एक सॉकेट लगा हुआ है। बस आपको इसको उठाना है और उठाकर सेम डायरेक्शन में आपको इसकी बैटरी को इसमें रख देना है। आइए गाइस मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये देखिए सेम पैटर्न पे, और ये यहाँ से आराम से लॉक भी हो जाएगी। ये देखिए कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, सेम ऐसे ही इसको निकालना है और ऐसे ही इसको इंसर्ट करना है। दोनों ही स्कूटर की बैटरी IP67 rated है। दोनों ही स्कूटर में आपको सेम इलेक्ट्रिकल फीचर्स मिलते हैं। आइए गाइस अब मैं आपको ये सब कुछ दिखाता हूँ। दोनों ही स्कूटर में आपको कीलेस एंट्री मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको अनलॉक करने के लिए एक फिजिकल बटन मिलता है। जैसे ही आप इसको प्रेस करते हो वैसे ही आप देखिएगा इसकी हेडलाइट और डीआरएल ऑटोमेटिकली ऑन हो गए हैं।
साइड टर्न इंडिकेटर मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। इसका लो बीम हाई बीम भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए हज़ार लाइट का फीचर मिलता है, यह भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस। आइए गाइस अब बात करते हैं इसके चार्जर की और चार्जिंग सिस्टम की। दोनों ही स्कूटर के साथ में आपको कुछ इस तरीके का चार्जर मिलता है। ये देखिए गाइस कुछ इस तरीके का इसका पैटर्न है। यहाँ पर कंपनी ने वीडा को मेंशन किया है और एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं, जिससे आपको इंडिकेट ये करेगा कि कितना चार्ज हो गया है, कितना चार्ज अभी नहीं हुई है इसकी बैटरी। यहाँ पर एक आपको फैन भी मिलता है इसके चार्जर को कूल रखने के लिए, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। काफ़ी प्रीमियम इसका चार्जर लग रहा है। आइए चार्जिंग सॉकेट में आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस यहाँ पर वीडा की ब्रांडिंग है और ये देखिए मैंने आपको दिखाया था ना सीट के नीचे एक पोर्ट, यह सॉकेट वहीं पर लगेगा। इसी चार्जर की सहायता से zero to eighty percent V one plus पाँच घंटे पंद्रह मिनट में चार्ज हो जाएगा और V1 Pro पाँच घंटे पचपन मिनट में चार्ज होगा। इस चार्जर को तो आप वॉल पे भी माउंट कर सकते हो, जो कि काफी अच्छी बात है। यदि आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आराम से तसल्ली से पढ़ सकते हो। फास्ट चार्जिंग की अगर बात की जाए तो आप दोनों ही स्कूटर को zero to eighty percent sixty five minute में चार्ज कर सकते हो। फास्ट चार्जिंग का सॉकेट आपको आगे की तरफ मिलता है। ये किस तरीके से वर्क करता है, इसके फास्ट चार्जिंग स्टेशन कहाँ कहाँ अवेलेबल हैं, उसकी पहले से मैंने एक वीडियो बनाई है। वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। टॉप स्पीड की अगर बात की जाए तो दोनों ही स्कूटर में आपको 80 किलोमीटर पर आवर तक की टॉप स्पीड मिलती है। V1 plus scooter 0 to 40 की स्पीड केवल और केवल 3.4 सेकंड में ही कवर कर लेता है और V1 Pro scooter 0 to 40 की स्पीड 3.2 सेकंड में ही कवर कर लेता है। इसका मतलब ये है इनिशियल पिकअप V1 Pro का ज्यादा बेहतर है। भाई बहुत सारी बात कर ली, अब बात करते हैं दोनों में ही आपको रेंज कितनी मिलती है, किसमें ज्यादा मिलती है, किसमें कम मिलती है। V1 plus में बैटरी की कैपेसिटी कम है, इस वजह से इस स्कूटर में कंपनी क्लेम करती है कि इसमें आपको 143 किलोमीटर तक की रेंज मिलेगी। V1 Pro में ज़्यादा कैपेसिटी की बैटरी मिलती है, इस वजह से कंपनी इसमें क्लेम करती है कि इसमें आपको 165 किलोमीटर तक की रेंज मिलेगी। आइए बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट बात की, इनकी प्राइस की। इनकी प्राइस में लगभग बारह से पंद्रह हजार रुपए का डिफरेंस है। मैं आपको वीडा की ऑफिशियल वेबसाइट से इसकी इफेक्टिव प्राइस बताता हूँ। V1 plus आपको इफेक्टिव प्राइस के साथ में एक लाख अट्ठाईस हजार रुपए के आसपास मिलेगा और इसी के साथ साथ V1 Pro की अगर बात की जाए तो यह स्कूटर इफेक्टिव प्राइस के साथ में एक लाख उनतालीस हजार यानी कि one lakh thirty nine thousand रुपए के आसपास मिलेगा। वैसे तो इसमें ग्यारह हजार रुपए का डिफरेंस मिल रहा है, लेकिन मैंने वही आपको बताया रफ आइडिया के तौर पर बारह से पंद्रह हजार रुपए का डिफरेंस आपको मिलेगा जब आप इसको लोगे। मैंने आपको इफेक्टिव प्राइस बताई है, ऑन रोड प्राइस नहीं बताई है। ऑन रोड प्राइस तो काफी ज्यादा महंगी हो जाएगी क्योंकि इफेक्टिव प्राइस जो है वो सब्सिडी वगैरह निकाल कर है शायद। इस वजह से आप प्राइस का केवल रफ आइडिया ही माने क्योंकि हर स्टेट की, हर डिस्ट्रिक्ट की और हर शोरूम की अलग अलग प्राइस होगी। अवेलेबिलिटी भी मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको दिल्ली में मिल जाएगा, बेंगलोर में मिल जाएगा और जयपुर में मिलेगा। दोनों की ही प्री बुकिंग स्टार्ट हो गई है। यदि आप खरीदने में इंटरेस्टेड हो तो आप इसको खरीद सकते हो। यदि आप इनका फिजिकल एक्सपीरियंस लेना चाहते हो तो बेंगलोर से हैं यदि आप, या फिर आप बेंगलोर के आसपास से हैं तो वहाँ पर तो इसकी टेस्ट राइड भी स्टार्ट हो गई है। यदि आप दिल्ली के आसपास से हैं तो ये अभी डिस्प्ले पर बड़े बड़े मॉल्स में लगा हुआ है। मेरे फाइनल ओपिनियन की अगर बात की जाए तो मैं अभी आपको यह स्कूटर रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि जब तक मैं इसकी टेस्ट राइड नहीं ले लेता तब तक मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। ऑन पेपर जो मैंने आपको फीचर्स बताए हैं वो अल्टीमेट फीचर्स हैं, नो डाउट। अभी मैंने इसकी टेस्ट राइड नहीं ली है, इस वजह से मैं आपको यह रिकमेंड नहीं करूंगा। जब मैं इसकी टेस्ट राइड ले लूंगा, जब मैं सेटिस्फाइड हो जाऊंगा, तभी मैं आपको यह रिकमेंड करूंगा। बहुत ही जल्द इसकी वीडियो आने वाली है। यदि आप वेट कर रहे हो तो सबसे पहले तो आप technical SHT YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही उसकी वीडियो अपलोड होगी वैसे ही नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। और हाँ, यदि आप इस स्कूटर के बारे में डिटेल में सबको जानना चाहते हो, भाई प्रो मॉडल इसका टॉप मॉडल है, तो उसमें तो आपको बहुत सारे फीचर्स यानी कि सभी फीचर्स उसी में आपको मिलते हैं, तो उसका मैंने डेडिकेटेड रिव्यू किया है, वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, लिंक मैं आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical SHT YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।